आज हम बनाने जा रहे हैं पनीर की सबजी तूड़ फूट के रोयल मखनी ग्रेवी के साथ इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा तेल लेकर थोड़ा जीरा और थोड़ी सी ही और उसमें एक कटा हुआ कांदा बारिक काटकर सौटे कर लेंगे अचिनलोग है नीज अटे की सरी और पखिड़ा थे काटकर समाट है रोंगे मां एक जोड़ा है वा बालेंगे वां अब इसमें एक कटावा टामाटन डाल डालेंगे और इसमें अब हम बहुत ही कम नाम मात्र को मसाले डालेंगे हल्दी थोड़ी सी लाल मिच्चे और थोड़ा सा धनिया जीरा पाउडर और थोड़ा सा नमक क्योंकि यहां पर हम टूद पूद की ग्रेवी यूज कर रहे हैं उसमें सब कुछ मसाले वगरे हैं इसलिए यहां पर हमने बहुत ही कम मसालों का सब्सक्राइब की यहां पर रहे हैं इसलिए ग्रेवी डालेंगे अब ग्रेवी डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे सब्सक्राइब करें इसमें इसमें एड़ कर देंगे और फिर इसमें पनीर एड़ कर देंगे और फाइनली हम इसमें दाइसो एमेल इतना पानी आड़ कर देंगे अब आप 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 अब पनीर को ग्रेवी में अच्छे से मिक्स करके स्लो गैस पर दस मिनट पर कुप कर लेंगे ढगके दस मिनट बात सबजी बन कर तयार है अगर आप ग्रेवी और थिक चाते हैं तो पांच मिनट और पका लीजिए वरना सबजी खाने के लिए रेडी है अब इसमें अब इसमें थोड़ी सी क्रीम डाल देंगे । औरं रहे ग यह से गारवनेश कर देंगे कर देंगे झाल झाल झाल